नमस्कार बहुत स्वागत है आपका कई बार सत्रू बहुत परिशान करते हैं कई बार तो जान पहचान वाले लोग ही सत्रू होते हैं लेकिन बहुत बार ऐसा भी होता है आपको पता ही नहीं चलता कि आपके विरोध में कौन सड्यंत्र कर रहा है कौन आपको परिशान कर रह तो दुसमन जाने पहचाने भी हो सकते हैं और ऐसे भी दुसमन हो सकते हैं जिनके बारे में आपको पता ही नहीं है और जब दुसमन हाथ धोकर पीछे पढ़ जाए तब मुस्किलें बढ़ जाती है तब चारों तरब से आप हारे वे महसूस करते हैं ठके ठके महसूस करते हैं मानो सामने मुसीबतों का पहार आ गया है और पीछे खाई है कहां जाएं क्या करें कैसे सत्रों को सांथ करें कैसे सत्रों से मुखती मिले हलांकि ये परियोग प्रचंड कहने का ताथ पर इस परियोग का कहीं कोई काटी नहीं है जब भी लोग किसी से सत्रुता निकालने के लिए परयोग करते हैं तो इसी परयोग को करने के बहुत सारे तंत्र किताबों में भी वर्णन आता है और इस परयोग को आप जोतिसी परयोग भी समझ सकते हैं लेकिन इसका जो असर है वो तंत्रिक होता है इसको कोई भी कर सकता है महिला भी कर सकती है पुरुज भी कर सकता है कोई दिक्कत नहीं है अब इसको तो हर कोई जानता है यह है धतूरा जो सिब जी की सबसे प्री धतूरा है तो सिब जी का प्री यह धतूरा आपको सत्रूं से मुक्ति दिला सकता है आज हम आपको जो अग्यात है जिनके बारे में आपको पता ही नहीं है लेकिन फिर भी वो आपको लगातार परिसान कर रहे हैं तो ऐसे सत्रूं से बचने के लिए क्या करें और ऐसे सत्रू जिसको आप जान रहे हैं उनसे बचने के लिए क्या करें दोनों ही तरह का प्रियोग हम आपको बताए एक धतूरा का फल आपबहुत जादा जो होता है नहीं बहुत बढ़ा हो गया है वहीं यह वहिसा मत लीजिए गया जो है यह हम तो झाल होंगा जाहता है क्लीं कि शीए बार दोच जाओं। एक चाकू और दूसरा चाहिए होगा एक कील लोहे की कील और एक सफेद कागज और काला रंग का पिन या मारकर कुछ भी आप ले सकते हैं काला पिन से सफेद कागच पर सत्रू का नाम लिखे आपका जो भी सत्रू है उसका नाम लिख दीजे एक बार में आप पूरे एक फैमिली का नाम तो लिख सकते हैं लेकिन दो चार फैमिली का नाम नहीं लिखना है एक ही फैमिली का या एक बैक्ती का नाम लिखे इसके बाद चाकू से यह जो धतूरा का फल है इसमें थोरा सा कट करें चीरा लगा दें अगर चाकू ना हो तो कोई बात नहीं आप कील के सहारे उसमें थोरा सा छेद कर दें छेद समझ रहा है ना उसमें आपको गुमा गुमा कर कील को अंदर की ओर करना है तो वहां पर होल हो जाएगा गोल ऐसा इसके बाद जो आपने कागज में सत्रू का नाम लिखा है उसको आपको फोल्ड करना है कितने बार करेंगे आप साथ बार कर सकें तो बहुत अच्छा नहीं तो तीन भार भी कर सकते हैं और फिर इस छोटा कागज लीजेगा ज्यादा बड़ा कागज मत लीजेगा जो आपने चाकू से कट किया या फिर जो कील से आपने छेद किया है उसमें उस कागज को अंदर बिल्कुल अंदर तक उसको अच्छे से अंदर डाल दें इसके बाद आपने जो कील लिया है उस कील को इस जो आपने कागज में सत्रू का नाम लिखकर फल के अंदर किया है उसके साथ एक लॉंग भी डाल दीजेगा, क्योंकि लॉंग बसी करन या फिर सत्रू का नास करने या सत्रू को सांध करने में काम आता है। इसके बाद इस कील को इस धतूरे के फल में आप अच्छे से उसको डाल के डिप से एकदम ऐसा डाले कि इस पार से उस पार निकला है। फिर इसको आसपास कहीं भी घर में नहीं याद रखिये रोड साइड कहीं भी ऐसा जगा जहां आपको लोग टोकी देखे नहीं ऐसा जगा जाईए। मिट्टी में थोरा सा गड्ड़ा करें इसको डालें और उपर से मिट्टी डाल दें। हाँ, इसमें मंतर भी पढ़ा जाएगा, मंतर हम आपको बताएंगे मंतर पढ़ना है सात बार, जब आप मिठी डाल रहे हों उस समय सत्रु का नाम लेकर मंतर पढ़ा जाएगा और मिठी कभर करदें बीना पीछे मुड़े घर आ जाए काम ना करें कि सत्रू आपको परिसान ना करें जो सत्रू आप से दूर रहते हैं जिसके बारे में आप जिसके घर तक आप नहीं जा सकते ये वो परियोग था लेकिन अब सत्रू आपके आसपास ही रहते हैं आप उनको जान रहे हैं तो आप एक छोटा सा परियोग करें जो य वह भी काम करेगा लेकिन अगर पास में सत्रू है अब उसके घर तक जा सकते हैं तो फिर इस प्रियों को जो भी हम बताएंगे उसको जरूर कीजेगा क्या करेंगे ठीक उसी प्रकार से छोटे छोटे धर टूरे के फ़ल ले जिए, जो बहुत जोटे लेकिन शोटे माइश हो जा उसमें रस जएं कैस framework tay टूर जा मैं किल लेख को न YOU किल में इस। जो आपको इसमें नहीं डाल दें और एक लॉंग को भी उसमें डाल दें अब यहां पर यह जो लोहे कील है इसमें डालना लेगन पास में रखना है अब इसको आप जो आपके सट्रू है और उसके घर तक तो आप जाएंगे लेकिन उसके पहले मंत्र बोलेंगे कितने बार कम से कम आप heks hra baş कि ज्जादा मातरा है present यह ज्यादा मात्र है कि तो इस मंत्र को आप एक virgin ja rama blocks पर सकते हैं तो इस मंत्र में जेशे मनाप डिखाया है आप कील से लोह की कील से उसमें होल किजे फिर सत्रू वाला कागज उसमें डालिए पिर एक लांग भी सके अंदर ढाल दीजेगा और फिर इस मंत्र को आ देखिए जहां जो अमुक है, अमुक के जगह आपको सत्रू का नाम लेना है, जैसे ओम नमो रुद्राय, अमुक का जगह सत्रू का नाम, फिर सत्रू हनहन स्वाहा, इस मंत्र को आपको जब करना है, अमुक को जगह याद रखिए, सत्रू का नाम लेना है, अमुक मत बोलिएगा, सत्रू का जो वह बोल दीजिये कुछ भी नाम है राजीम नाम है रितू नाम है जो नाम है उसको भोलकर फिर आप इस मंत्र को कंपलीट करेंगे इसके बाद जो सत्रू है उसके घर के दरवाजे पर पास जाएं कब जएगा सनी बार के सुबह सुबह या सुम बार के दिन या को जो हमने आपको मंत्र बताया ओम नमो रुद्राय सत्रू का नाम फिर सत्रू हनहन स्वाहा साथ बार बोलिए और कामना कीजिए कि भगवान यह सत्रू मेरा बहुत परिसान कर रहा है मुझे हम लोगों को परिवार को परिसान करके रखा है यह सांध हो जाए हमारी तरफ हला आपको जो बताया है उस पर ध्यान दीजिए तो इसको आपको निचोड़ देना है एक बुंद भी अगर रस गिर जाता है वही काफी है और जो कील है उसको भी उसके दरवाजे पर पटक देना है फिक देना है और इस फल को निचोड़ने के बास रस वहीं पर उसके दरवा प्रियोग जब आप करेंगे किसी से बात्चित मत कीजिएगा और ना ही टोकाटू की हो इसका धियान रखेगा फिलाल विदा लेते हैं पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब परें अपनों से सेयर करें कमें हर हर महादेब चरू लिखें हैं धन्यवाद